नमस्ते बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अपना ध्यान रख रहे होंगे और आपकी सेहत अच्छी होगी। बहुत बहुत स्वागत है आज की क्लास में। हम गणित की दुनिया किताब का दूसरा पाठ कर रहे थे, संख्याओं का खेल। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आओ सीखें। पीछे की ओर गिनकर घटाओ। संख्या पट्टी की सहायता से उल्टी गिनती गिनकर घटाओ। ये है संख्या पट्टी और हमें अब पीछे की तरफ को जाना था। जब हमने जोड़ना था तो हम आगे को गए थे, अब हमें घटाना है तो हम पीछे को छलांग लगाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। विशाल के पास नौ पेंसिलें थी, उसने चार पेंसिलें असलम को दे दी। उसके पास कितनी पेंसिलें हैं? देखिए, नौ थी उसके पास, अब हम चार उसने निकाल दी, नौ में से चार निकाल दो, मतलब नौ में से चार बार एक दो तीन चार पीछे जाएंगे, छलांग लगाएंगे, तो कितना आ जाएगा बच्चों? पांच। बिल्कुल, पीछे पांच, चार बार छलांग लगाकर हम पहुंच गए पांच पे। तो देखिए डब्बों में लिख दिया आठ सात छह पांच और हम पहुंच गए पांच पे। इसी तरीके से अगला सवाल, मनवीत के पास आठ गुब्बारे हैं, उसने तीन गुब्बारे हवा में छोड़ दिए, अब उसके पास कितने गुब्बारे हैं? अब देखिए उसके पास कितने थे? आठ थे, आठ उसने हवा में ही छोड़ दिए, तो मतलब अब वो उसके पास नहीं रहे, वो हमें घटाने पड़ेंगे। आठ में से तीन गए, आठ से शुरू करके तीन बार पीछे जाना है, फिर उन डब्बों में रकम लिखनी है सात छह पांच, तो हमारे पास जवाब आ जाएगा बच्चों पांच। देखिए आठ में से तीन निकालने हैं, यहां से शुरू करते हैं। ये रहा आठ और आठ से हम अब तीन बार पीछे जाएंगे, एक दो तीन, क्या उत्तर आया? पांच आ रहा है ना बच्चों? देखते हैं क्या यही उत्तर था आठ में से तीन निकालकर? जी हाँ, पांच ही उत्तर था। अगला प्रश्न है, आओ करें। प्रियंका ने सात फूलों में से तीन फूल शालिनी को दे दिए, प्रियंका के पास कितने फूल बचे? अब देखिए उसके पास सात फूल थे, उसने तीन शालिनी को दे दिए, अब उसके पास कितने बचे वो यहां लिखना है। सात में से तीन निकाल दें, एक दो तीन, तीन बार पीछे, एक डब्बा, दूसरा डब्बा, तीसरा डब्बा। सात से पहले छह पांच चार, तो सात में से तीन गए, क्या चार आता है? देखते हैं। सात में से एक दो तीन, जी हाँ बिल्कुल, उत्तर क्या आ रहा है? चार। तो यहां हम लिख देंगे बच्चों चार। अगला, सुप्रीत के पास सात गुब्बारे थे, उसने पाँच गुब्बारे हवा में छोड़ दिए। अब उसके पास कितने गुब्बारे बचे? अब उसने पाँच निकाल दिए, अब कितने बचे वो यहाँ लिखना है। तो पाँच डब्बे बना दें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, क्योंकि पाँच बार पीछे जाना पड़ेगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच। सात से पहले क्या आता है? छह, पाँच, चार, तीन, दो। उत्तर दो है। चलिए देखते हैं, सात में से पाँच गुब्बारे निकाल दो। ये रहा सात, इसमें से पाँच निकालो, एक, दो, तीन, चार, पाँच। जी हाँ, उत्तर क्या आ रहा है? दो। आगे नौ में से छह, ये रहा नौ। अब हमें छह बार पीछे जाना है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। तो डब्बे बनाकर चलिए लिख देते हैं कौन कौन से अंक आएँगे इस डब्बों के अंदर। नौ से पहले आठ, सात, छह, पाँच, चार, तीन। तीन उत्तर आ रहा है। आइए ऊपर भी देख लें, नौ में से छह निकाल कर क्या आता है? नौ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। बिल्कुल ये तो तीन ही आ रहा है। आगे दिया गया है बच्चों, आठ में से तीन निकालो। ये रहा आठ, इससे पहले तीन, एक, दो, तीन। तो ये डब्बा सात, छह, पाँच, पाँच उत्तर आ रहा है। देखते हैं आठ में से तीन निकालकर क्या पाँच आता है? आठ, पीछे एक, दो, तीन। जी हाँ, आठ में से तीन निकालकर घटाकर हमारे पास पाँच ही आता है। आगे कहा गया है बच्चों, दैनिक जीवन घटाओ और बताओ कि कौन कहाँ रहता है और रंग भरो। घटाकर बताना है कौन कहाँ रहता है। ये प्रीत का घर है। जो बच्चों प्रीत है वो नौ में से चार घटाएँ उस घर में रहता है। तनीषा सात में से एक घटाएँ उस घर में रहती है और अनमोल नौ में से दो घटाएँ उस घर में रहती है। तो चलिए पहले शुरू करते हैं, नौ में से चार घटाते हैं। ये रहा नौ, इसमें से चार घटाने एक, दो, तीन, चार। क्या उत्तर आ रहा है बच्चों? पाँच आ रहा है नौ में से चार घटाकर। हम यहाँ लिख देंगे पाँच। सात में से एक निकाल दो, सात में से एक निकाल दो तो उत्तर आ रहा है छह। तो चलिए यहाँ लिख देते हैं छह। नौ में से दो घटा दो। वापस जाते हैं और नौ में से दो घटा दो, एक, दो। उत्तर आ रहा है सात। ठीक है। अब प्रश्न पूछा गया है, किसका मकान नंबर पाँच है, उसमें नीला रंग भरो। किसका है बच्चों पाँच? बिल्कुल सही, पीटर का। अब इसमें हम नीला रंग भरेंगे। ध्यान रहे रंग बाहर ना निकले। और इसको रंगते हुए आपके अंक भी नहीं छिपने चाहिए। इन चीजों का बहुत ध्यान रखिए, वरना आपका प्रश्न छिप जाएगा। नीले को इंग्लिश में बोलते हैं ब्लू। तो मैं पूरा नहीं रंगूंगी, मैं यहाँ पर छोड़ दूँगी ताकि आपको आपका प्रश्न दिखाई दे जाए। नौ और चार दिख जाए। ठीक है बच्चों, अगला है किसका मकान नंबर छह है, उसमें लाल रंग भरो। तो छह है तनिषा का और इसमें हम लाल रंग भरेंगे। ये भर दिया लाल रंग। अगला है किसका मकान नंबर सात है, उसमें हरा रंग भरो। तो सात है अनमोल का, यहाँ लिखते हैं अनमोल और इसमें हरा रंग भरते हैं। ध्यान से रंगिएगा। ये हमने रंग दिया हरा।
ठीक है बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं। संख्या पट्टी की सहायता से घटाओ। अब हमें घटाना है मतलब हमें पीछे की तरफ को जाना है। नौ में से आठ घटाए तो बच्चों यहाँ लिखा नौ और यहाँ लिखा आठ। नौ में से आठ घटाए तो क्या उत्तर आएगा? ये रहा नौ। हमें पीछे की तरफ को जाना है। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। अगर आठ घटा दिए तो उत्तर आ रहा है एक, एक और हम यहाँ पे भी एक लिख देंगे। घटाते हुए पीछे को छलांग लगाने याद रहे। छह में से चार निकाल दो, छह में से चार घटा दो, पीछे चार बार छलांग, एक, दो, तीन, चार। उत्तर आ रहा है बच्चों दो। यहाँ दो, दो और दो। अगला है सात में से अगर पांच घटाने हैं, ये रहा सात, पांच घटाना, एक, दो, तीन, चार, पांच। पांच बार पीछे छलांग लगाना, दो आ रहा है उत्तर, यहाँ पे भी दो और यहाँ भी दो। आठ में से छह घटाना, आठ ये रहा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, कितना आ गया? दो। पांच में से दो घटाना, पांच से पीछे को दो बार, एक, दो, तीन आ रहा है उत्तर, तो यहां भी तीन, तीन और तीन। सात में से छह घटाना, सात में से छह पीछे एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, उत्तर आ रहा है बच्चों एक। एक लिखेंगे, एक और एक। आठ में से चार निकाल दो, चलिए आठ, एक, दो, तीन, चार, बचता है हमारे पास चार, चार और चार। उसी प्रकार यहां लिखा गया है नौ में से अगर आप पांच निकालेंगे, नौ, पीछे बच्चों पांच बार जाना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, ठीक है, तो उत्तर आ रहा है चार, चार और चार। ये थी बच्चों आज की क्लास। अब हम अगली क्लास में आगे करेंगे, तब तक आप अपना ध्यान रखिए।